नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
हेमंत सरकार को झटका, राजभवन ने लौटाया खतियान आधारित स्थानीय नीति विधेयक। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की सरकार को बड़ा झटका लगा है। प्रदेश के राजभवन की ओर से खतियान आधारित स्थानीय नीति विधेयक को एक बार फिर से लौटा दिया गया है। सरकार यह विधेयक स्थानीय लोगों को कई तरह के लाभ देने के उद्देश्य से लाई थी। जानकारी के अनुसार राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने 1932 के खतियान आधारित स्थानीय नीति संबंधी विधेयक झारखंड स्थानीय व्यक्तियों के परिणामी सामाजिक सामाजिक, सांस्कृतिक और अन्य लाभों का विस्तार करने के लिए विधेयक 2022 को एक बार फिर से राज्य सरकार को लौटा दिया है। राज्यपाल ने अटार्नी जनरल से परामर्श लेने के बाद इसका हवाला देते हुए राज्य सरकार को इस विधेयक पर पुनर्विचार करने के लिए कहा है। अटार्नी जनरल ने अपने सुझाव में कहा था कि विधेयक में स्थानीय व्यक्ति शब्द की परिभाषा लोगों की आकांक्षाओं के अनुकूल है। यह स्थानीय परिस्थितियों के लोकाचार और संस्कृति के साथ फिट बैठती है, लेकिन लगता है कि विधेयक की धारा संविधान के अनुच्छेद 14 और अनुच्छेद 16 दो का उल्लंघन कर सकती है। लोकसभा चुनाव से पहले वजूद कायम करने में जुटे नक्सली। लोकसभा चुनाव से पहले एक बार फिर नक्सली अपना खोया वजूद पाने की चाहत में हैं। इसके लिए वे रेड जोन झारखंड, उड़ीसा एवं बंगाल में रीजनल कमेटी को पुनर्जीवित करने की तैयारी कर रहे हैं। इन जगहों पर नक्सलियों के महाजुटान की व्यापक तैयारी चल रही है। इसको लेकर नक्सलियों की कोर कमेटी की बैठक होने की भी संभावना है। इसी सूचना के बाद खूंटी, पश्चिमी सिंहभूम और सरायकेला पुलिस को अलर्ट किया गया है। पहले इस जोन का न सिर्फ झारखंड बल्कि पश्चिम बंगाल और उड़ीसा तक बड़ा वजूद था। इसके निर्णय चुनाव को प्रभावित करते थे। बता दें 24 नवंबर 2011 को नक्सलियों के नेता कोटेश्वर राव उर्फ किशन जी के मारे जाने के बाद और ग्रीन हंट ऑपरेशन के कारण इन इलाकों से नक्सलियों के पांव उखड़ गए हैं। इसके बाद से दोबारा वजूद बनाना इसके लिए मुश्किल हो गया है। अपराध मुक्त झारखंड चाहिए तो बीजेपी सरकार लाए, बाबूलाल मरांडी। धनबाद में विधायक राय सिन्हा की अगुवाई में शनिवार को आक्रोश मार्च का आयोजन किया गया। इसमें झारखंड के पूर्व सीएम व बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने सूबे की हेमंत सरकार पर जमकर निशाना साधा। जिला मुख्यालय रणधीर वर्मा चौक पर आयोजित आक्रोश मार्च बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि राज्य सरकार चाहे तो दुबई में बैठकर संगठित आपराधिक गिरोह चला रहे अपराधियों को एक दिन में झारखंड लाकर जेल भेज सकती है, लेकिन इच्छा शक्ति नहीं है। वर्तमान सरकार में रोज धमकी, रंगदारी, फायरिंग और बमबाजी हो रही है, कोयले की लूट हो रही है और इसका हिस्सा सरकार तक जा रहा है। यही वजह है कि सरकार खामोश है, कोई कार्रवाई नहीं कर रही। झारखंड में अमन कायम करने के लिए भारतीय जनता पार्टी को सत्ता में लाए और हेमंत सोरेन को सत्ता से हटाए। जब तक सरकार नहीं बदलती तब तक बीजेपी का आंदोलन जारी रहेगा।
जिला कोर्ट में चपरासी बना मंत्री का बेटा। Jharkhand के श्रम नियोजन सह प्रशिक्षण एवं कौशल विकास मंत्री सत्यानंद भोक्ता के बेटे मुकेश कुमार भोक्ता का चपरासी के पद पर चयन हुआ है। उनका चयन चतरा व्यवहार न्यायालय में चतुर्थ वर्गीय कर्मचारी के रूप में हुआ है। वहीं मंत्री के भतीजे रामदेव कुमार भोक्ता का नाम वेटिंग लिस्ट में रखा गया है। चतरा व्यवहार न्यायालय ने शुक्रवार को चतुर्थ वर्गीय कर्मचारी नियुक्ति का रिजल्ट जारी कर दिया है। इसमें विभिन्न पदों के लिए कुल उन्नीस अभ्यर्थियों का चयन हुआ है। मंत्री सत्यानंद भोक्ता चतरा विधानसभा सीट से रायत कोटे से विधायक हैं। इस पर बीजेपी के प्रदेश प्रवक्ता प्रतुल सहदेव ने कहा है कि नौकरी या काम कोई भी हो, बड़ा या छोटा नहीं होता, लेकिन राज्य में रोजगार के मौके कम है। Jharkhand में साढ़े सात लाख से ज़्यादा पंजीकृत बेरोजगार हैं। वैकेंसी होने के बावजूद राज्य सरकार कम पदों पर भर्तियाँ निकाल रही है। बेरोजगारी को लेकर झामुमो विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने कुछ हफ्तों पहले ही अपनी सरकार को कटघरे में खड़ा किया था। कहाँ गए सत्रह लाख स्टूडेंट के यूनिफॉर्म के पैसे, प्रिंसिपल की सैलरी पर लगेगी रोक। शिक्षा विभाग के निर्देश के बाद भी अब तक राज्य में लगभग आधे बच्चों, सत्रह लाख बच्चों को पोशाक नहीं मिली है, जबकि पाँच माह बाद सत्र समाप्त हो जाएगा। बच्चों की पोशाक, जूता, मोजा व स्वेटर के लिए Jharkhand शिक्षा परियोजना ने जुलाई में ही राशि दी थी। राशि देने के पाँच माह बाद भी बच्चों को पोशाक नहीं मिली है। शैक्षणिक सत्र 2023-24 में कुल चौंतीस लाख तिरानवे हज़ार चार सौ दो बच्चों को पोशाक दी जानी है। जिलों के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार लगभग सत्रह लाख बच्चों को ही पोशाक के लिए राशि दी गई है। कक्षा एक से पाँच तक के प्रति विद्यार्थी के लिए दो सेट पोशाक, स्वेटर और जूता मोजा के लिए छः सौ रुपये दिए जाते हैं। वहीं कक्षा छः से आठ तक के विद्यार्थियों के लिए दो सेट पोशाक को लेकर चार सौ रुपये, स्वेटर के लिए दो सौ रुपये व जूता मोजा के लिए एक सौ साठ रुपये दिए जाते हैं। Jharkhand में जल्द होगी तीस हजार शिक्षकों की बहाली। Jharkhand में जल्द ही तीस हजार शिक्षकों की बहाली होगी। ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने कहा है कि उनकी सरकार शिक्षा के क्षेत्र में बहुत काम कर रही है और एक कोशिश कर रही है कि हर बच्चा स्कूल जाए। बता दें, Jharkhand में बच्चों को अच्छी शिक्षा देने का प्रयास महागठबंधन की सरकार कर रही है। जल्द यहाँ विद्यालयों में शिक्षकों की कमी को दूर किया जाएगा ताकि बच्चों को अच्छी शिक्षा मिल सके और यहाँ के बच्चे शिक्षा के क्षेत्र में आगे बढ़ सके। ये बातें राज्य के ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने पाकुड़ में कही है। ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने कहा है कि जल्द ही शिक्षकों की कमी को दूर किया जाएगा, इसके लिए पहल की जा रही है। मंत्री ने कहा कि राज्य में तीस हजार शिक्षकों की बहाली की जाएगी। कई ऐसे शिक्षक हैं जिनकी पत्नी दूर जिलों में जॉब कर रहे हैं, वैसे शिक्षकों को निकट जिले में पदस्थापना किया जाएगा।
Jharkhand में चक्रवात माइचोंग का असर, कई ट्रेनें रद्द। बंगाल की खाड़ी में बने दबाव क्षेत्र ने शनिवार को गहन दबाव क्षेत्र का रूप ले लिया है। सोमवार को आंध्र प्रदेश तट को पार करने से पहले नेल्लोर व मछलीपट्टनम के बीच इसके चक्रवात बनने का अनुमान है। भारत मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार यदि यह मौसम प्रणाली चक्रवात में तब्दील होता है तो इसे माइचोंग कहा जाएगा। इसके प्रभाव से सोमवार और मंगलवार को उड़ीसा में भारी बारिश का अनुमान है। इधर रांची स्थित मौसम विज्ञान केंद्र का पूर्वानुमान है कि Jharkhand में 5 दिसंबर से चक्रवात का असर दिख सकता है। इधर चक्रवात माइचोंग को देखते हुए रांची रेल मंडल से चलने वाली कई ट्रेनों को रद्द कर दिया गया है। चक्रवात माइचोंग के असर से 4 दिसंबर को बादल छाए रह सकते हैं। राज्य के दक्षिण और मध्य भाग में कहीं-कहीं बारिश भी हो सकती है। चीन में फैल रही बीमारी को लेकर स्वास्थ्य विभाग अलर्ट। चीन में फैल रहे माइक्रोप्लाज्मा निमोनिया एवं इन्फ्लुएंजा फ्लू को देखते हुए भारत सरकार गंभीर है। स्वास्थ्य विभाग के सचिव के निर्देश के आलोक में शनिवार को सिविल सर्जन कार्यालय के सभागार में बैठक हुई। Civil surgeon doctor Anil Kumar ने बताया है कि चीन में तेजी से बढ़ रही बीमारी को लेकर राज्य सरकार ने भी आवश्यक दिशा निर्देश जारी किया है। स्वास्थ्य विभाग के सचिव ने इस मामले को लेकर पत्र भेजा है और इसके बचाव के लिए आवश्यक तैयारी करने का निर्देश दिया। सिविल सर्जन ने इस निमोनिया वायरस को लेकर चिकित्सा प्रभारी एवं प्रखंड डाटा मैनेजरों के साथ विचार विमर्श किया। उन्होंने कहा है कि चीन के निमोनिया वायरस का केस भारत में भी नहीं है, लेकिन सरकार इसे लेकर गंभीर है। स्वास्थ्य विभाग के सचिव ने इस निमोनिया वायरस से निपटने के लिए आवश्यक मेडिकल तैयारी करने का निर्देश दिया है। गृह मंत्री और अंबा प्रसाद की मुलाकात के सियासी मायने। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से बड़का गांव की कांग्रेस विधायक अंबा प्रसाद की शुक्रवार को हुई मुलाकात राजनीतिक गलियारे में चर्चा का विषय बनी हुई है। दोनों के बीच संवाद हजारीबाग के मेरू स्थित बीएसएफ कैंप में हुआ, जहां केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह उनसठवें रेजिंग डे समारोह में शामिल होने आए थे। कार्यक्रम स्थल पर भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी, हजारीबाग और चतरा के भाजपा सांसद समेत मांडू के विधायक जेपी पटेल अमित शाह से मिलने पहुंचे थे। अंबा प्रसाद की केंद्रीय गृह मंत्री संग मुलाकात ने सबको चौंकाया है। बता दें, अंबा प्रसाद ने अमित शाह का झुककर अभिवादन किया। दोनों के बीच बातचीत भी हुई है। चपरासी के इंटरव्यू में बिहार के चार लोग हजारीबाग से गिरफ्तार। हजारीबाग व्यवहार न्यायालय में पुलिस ने चार मुन्ना भाइयों को फर्जी दस्तावेज और मुहर की मदद से जाली एडमिट कार्ड तैयार कर इंटरव्यू देने के आरोप में पकड़ा है। पकड़े गए चार में तीन आरोपित नालंदा और एक आरोपित पटना के बख्तियार का रहने वाला है। सुबह करीब 10 बजे आरोपित उस वक्त पकड़े गए जब उनका रोल नंबर शनिवार को जारी रोल नंबर से अलग निकला और गड़बड़ी की जांच शुरू हुई। जांच में यह पता चला है कि जिस नंबर क्रमांक से ये अभ्यर्थी साक्षात्कार देने पहुंचे थे वह तीन दिन पहले 29 नवंबर को ही खत्म हो चुका है।
हेमंत सरकार ने एक भी चुनावी वादा नहीं पूरा किया, अमर कुमार बाउरी। झारखंड के नेता प्रतिपक्ष सह भाजपा अनुसूचित जाति मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष अमर बाउरी ने कहा है कि हेमंत सरकार ने एक भी चुनावी वादा पूरा नहीं किया है। आगामी 28 दिसंबर को इस सरकार का चार साल का कार्यकाल पूरा होगा। इस दौरान पाँच लाख नौकरी देने, सात हजार रुपये प्रति माह बेरोजगारी भत्ता देने, तीन लाख रुपए का आवास देने, अनुबंध कर्मियों को अस्थायीकरण करने सहित उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान के आधार पर नियोजन नीति बनाकर बहाली करने आदि वादे पूरे नहीं किए गए। पूरे प्रदेश में हेमंत सरकार के खिलाफ आक्रोश है। 2024 के लोकसभा और विधानसभा चुनाव में जनता के आक्रोश का नेतृत्व भाजपा करेगी और चुनाव में इस सरकार को उखाड़ फेंका जाएगा। ये बातें अमर बाउरी ने शनिवार को गोड्डा परिसदन में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कही है। मैट्रिक इंटर परीक्षा के लिए 25 जनवरी से एडमिट कार्ड होगा जारी। मैट्रिक इंटर परीक्षा 2024 के लिए जैक तैयारी में जुटा है। फिलहाल फॉर्म भरने की अंतिम तारीख बीतने के बाद छात्रों की कुल संख्या का आकलन किया जा रहा है। छात्र 25 जनवरी से एडमिट कार्ड प्राप्त कर सकते हैं। जैक परीक्षा केंद्रों को अंतिम रूप देने में जुटा है। बता दें, अगले साल होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर जैक ने मार्च से पहले ही मैट्रिक इंटर परीक्षा संपन्न कराने का निर्णय लिया है। इसके लिए जैक ने पहले ही 2024 के मैट्रिक इंटर परीक्षा 6 फरवरी से 26 फरवरी तक संचालित करने की घोषणा कर रखी है। पिछली बार 23 में 14 मार्च से मैट्रिक इंटर की परीक्षा शुरू हुई थी। इन सब के बीच मैट्रिक परीक्षा के आवेदन भरने की अंतिम तिथि शनिवार 2 दिसंबर को काफ़ी गहमागहमी बनी रही। धन्यवाद।